अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम लोग फंजाई के हवाले से डिस्कशन करने जा रहे हैं एंड आई होप कि ये फंजाई सीरीज़ आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल साबित होगी। So first of all let me give you a brief introduction about kingdom Fungi, that what are fungi. Students, जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं हमारे पास दुनिया में, जितने भी जानदार ऑर्गेनिजम्स हैं, जानदार चीज़ें हैं, उन तमाम ऑर्गेनिजम्स को हम लोग फाइव किंगडम्स में प्लेस करते हैं according to Robert Whittaker classification system. Number one kingdom Monera, number two kingdom Protista, number three kingdom Fungi, number four kingdom Plantae and number five kingdom Animalia. So आपने देखा कि Kingdom Fungi हमारी थर्ड किंगडम है। अब फंजाई एक ऐसी किंगडम है जिसमें तमाम उन ऑर्गेनिजम्स को प्लेस किया जाता है जिनके, जिनमें मुंदरजा ज़ैल करेक्टरिस्टिक फीचर्स पाए जाएं। Number one, they should be eukaryotic, यानी कि उनके अंदर प्रॉपरली जो न्यूक्लियस है वो प्रेजेंट हो। Number two, they should be absorptive heterotrophs, यानी कि फंजाई के अंदर, फंगस के ग्रुप के अंदर तमाम उन ऑर्गेनिजम्स को प्लेस किया जाता है जो कि अपना फूड खुद सिंथेसाइज ना कर सकें। Number three, they should have a cell wall made up of chitin, यानी कि उनकी सेल वॉल होनी चाहिए जो कि काइटिन की बनी हुई हो। And number four, they lack centrioles, यानी कि उनके अंदर centrioles प्रेजेंट ना हो। सो, अगर किसी चीज़ में ये तमाम शराइत पूरी हो जाएं तो उसे हम Kingdom Fungi में प्लेस करेंगे। Kingdom Fungi बेसिकली एक बहुत ही डाइवर्स किंगडम है जिसमें तकरीबन एक लाख से ज़ायद स्पीशीज़ डिस्कवर हो चुकी हैं and the number is increasing day by day. So students, जो माइकोलॉजिस्ट हैं, जो कि mycology को स्टडी करते हैं, यानी कि फंजाई की स्टडी करते हैं, उन्होंने तमाम फंजाई को चार मेजर ग्रुप्स में क्लासीफाई किया। Number one Zygomycota, number two Ascomycota, number three Basidiomycota and number four Deuteromycota. ये आपकी फंजाई के चार मेन ग्रुप्स हैं। अब आज की इस वीडियो में अगर आप लोग अटेंटिवली वीडियो को वॉच करेंगे तो आपका 25% काम हो जाएगा, यानी कि ये जो चार आपके ग्रुप्स हैं उनमें से आपका फर्स्ट किंगडम, जो फर्स्ट ग्रुप है Zygomycota, ये आपको बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा by the end of this video. So Zygomycota क्या है स्टूडेंट्स? फंजाई का सबसे पहला ग्रुप जिसको कॉमनली आप लोग conjugating fungi के नाम से जानते हैं। Zygomycota fungi का सबसे पहला ग्रुप है जिनको कॉमनली नाम दिया जाता है conjugating fungi का। अगर हम इन फंजाई के हवाले से डिस्कशन करें, इनकी बॉडी के हवाले से कि ये फंजाई दिखने में कैसे नज़र आते हैं, तो यहाँ पे आप इस फंगस की बॉडी को देख सकते हैं। इस फंगस पूरे की बॉडी को आप लोग thallus का नाम देते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसके रूट लाइक स्ट्रक्चर्स हैं, प्रॉपरली रूट्स नहीं हैं लेकिन रूट लाइक स्ट्रक्चर्स इसमें प्रेजेंट हैं जो इस, जो कि इस फंगस को एंकरेज में हेल्प आउट कर रहे हैं। यानी कि ये जो ब्रेड के ऊपर ये ग्रो कर रहा है फंजाई, तो इसमें एंकरेज में हेल्प आउट कर रही हैं इसकी रूट लाइक स्ट्रक्चर्स जिनको आपने राइजॉइड्स का नाम दे दिया।
फिर यहाँ पे कुछ स्टॉक लाइक स्ट्रक्चर्स हैं जिन्हें आपने स्पोरेंजियोफोर का नाम दिया। ये जो आपको लॉन्ग ब्लू कलर के स्टॉक्स नज़र आ रही हैं, इनको आप लोग स्पोरेंजियोफोर का नाम देते हैं। और स्पोरेंजियोफोर के बिल्कुल टॉप पे आपके पास एक स्फेरिकल, एक गोल सा सैक लाइक स्ट्रक्चर पाया जाता है, एक छोटा सा थैला नुमा स्ट्रक्चर पाया जाता है जिसे आप sporangium का नाम देते हैं। ये sporangium, इसके अंदर बहुत सारे छोटे छोटे स्पोर्स होते हैं। सो ये है आपकी Zygomycota की बेसिक बॉडी कि किस तरह से इनकी बॉडी एक thallus पे मुश्तमिल है जिसके अंदर रूट लाइक स्ट्रक्चर्स हैं, स्टेम लाइक स्ट्रक्चर्स हैं, जिन्हें स्पोरेंजियोफोर का नाम दिया गया। अब हम लोग बात करेंगे Zygomycota की reproduction के हवाले से। आपकी जो फर्स्ट ईयर बायोलॉजी है उसमें बेसिकली Zygomycota पे जो सबसे ज़्यादा फोकस किया गया है वो इनकी reproduction पे ही, मोड ऑफ reproduction पे ही फोकस किया गया। सो स्टूडेंट्स, reproduction किसे कहते हैं? अफजाइश नस्ल का जो बेसिक प्रोसेस है उसे reproduction का नाम दिया जाता है। जैसे आपको पता है एनिमल्स में जो हमारे एल्डर एनिमल्स होते हैं वो बर्थ देते हैं यंगर एनिमल्स को। बिल्कुल इसी तरह से प्लांट्स में भी और फंजाई में भी reproduction होती है। सो, आज हम लोग फंजाई की reproduction के हवाले से डिस्कस करेंगे कि Zygomycota के मेंबर्स किस तरह से रिप्रोड्यूस करते हैं, किस तरह से एक फंजाई से दूसरा फंजाई प्रोड्यूस होता है। सो, इन ऑर्गेनिजम्स में reproduction दोनों तरह की होती है, Asexual reproduction भी हो सकती है और sexual reproduction भी हो सकती है। अब स्टूडेंट्स, यहाँ पे Zygomycota जो ग्रुप है वो एक बहुत बड़ा ग्रुप है और इस ग्रुप में बहुत सारे फंजाई आ जाते हैं, लेकिन जो कॉमनली इसमें सबसे वेल नोन, सबसे फेमस आप समझ लें जो इसमें फंगस है वो है आपका Rhizopus nigrans. तो आज जो हम लोग एग्जाम्पल पढ़ने लगे हैं वो Rhizopus nigrans की एग्जाम्पल पढ़ेंगे। और Rhizopus nigran एक ऐसा फंगस है जो कि आपकी ब्रेड के ऊपर ग्रो करता है। स्टूडेंट्स, यहाँ पे आपको ब्रेड का पीस नज़र आ रहा है, ऑरेंज कलर का, येलोइश कलर का। आप लोगों को, आपने हमेशा ये सुना है कि हमारी ब्रेड ख़राब हो गई, ठीक है। आप लोग ब्रेड ला के जब घर में रखते हैं, आप तीन चार दिन बाद देखते हैं कि ब्रेड स्टेल हो चुकी होती है, ब्रेड पे ग्रीनिश कलर की या ब्लैकिश कलर के स्पोर्स नज़र आ रहे होते हैं। तो वो बेसिकली क्या होता है, ब्रेड के ऊपर फंगस ग्रो कर जाती है। अब आज आपको उसी फंगस के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं कि जो ब्रेड के ऊपर जो bread mold है, जो ब्रेड के ऊपर फंगस ग्रो करती है, वो बेसिकली किस तरह से ग्रो करती है। सो स्टूडेंट्स, उस फंगस का नाम क्या है? मोस्टली वो फंगस होती है Rhizopus nigrans. आज हम उसकी एसेक्सुअल और sexual reproduction के हवाले से डिस्कशन करेंगे। स्टूडेंट्स, यहाँ पे सबसे पहले आपको reproduction की दो टाइप्स के बारे में क्लियर करना होगा कि what is asexual reproduction and what is sexual reproduction. Asexual में लफ्ज़ ए आपको बता रहा है without, a means without. So asexual reproduction mean ऐसी reproduction जिसमें सिर्फ एक पेरेंट इन्वॉल्व होगा, सिंगल पेरेंट इन्वॉल्व होगा। यहाँ पे आपके पास दो parents इन्वॉल्व नहीं होंगे। और sexual reproduction वो है जिसमें आपके पास दो parents की इन्वॉल्वमेंट होगी और दो parents इन्वॉल्व होकर जो है वो एक नया फंगस प्रोड्यूस करेंगे। सो, सबसे पहले हम देखते हैं कि Zygomycota के मेंबर्स एसेक्सुअली कैसे रिप्रोड्यूस करते हैं।
सो स्टूडेंट्स, यहाँ पे प्लीज़ गौर कीजिएगा और ये बहुत ही अच्छे तरीके से आज आपको समझ आ जाएगा। आप यहाँ पे देखें, ये जो फंगस आपको नज़र आ रहा है, फंगस में सबसे पहले जैसे कि हमने इसका स्ट्रक्चर डिस्कस किया कि ये इसके रूट लाइक स्ट्रक्चर्स हैं जिन्हें राइजॉइड्स का नाम दिया गया, ये इसके स्टॉक लाइक स्ट्रक्चर्स हैं जिन्हें आपने स्पोरेंजियोफोर का नाम दिया, और स्पोरेंजियोफोर के ऊपर स्फेरिकल सैक लाइक स्ट्रक्चर्स हैं छोटे छोटे जिन्हें आपने sporangium का नाम दिया। अब स्टूडेंट्स होता क्या है, ये जो sporangium है, जो सैक लाइक स्ट्रक्चर्स हैं, इनकी आउटर मेम्ब्रेन बहुत बारीक सी होती है। जब इनकी आउटर मेम्ब्रेन रप्चर कर जाती है, फट जाती है, बर्स्ट कर जाती है, तो इसमें से बहुत सारे स्पोर्स रिलीज़ हो जाते हैं। sporangium जब रप्चर कर जाता है तो वहाँ से बहुत सारे स्पोर्स, ये ग्रीनिश कलर के आप देख सकते हैं, रिलीज़ हो जाते हैं। जब ये स्पोर्स हवा के थ्रू, एयर डिस्पर्सल के थ्रू जहाँ जहाँ ये जाके फॉल करते हैं, वहाँ पे एक नया फंगस ग्रो कर जाता है। सो इस तरह से इनकी Asexual reproduction होती है कि किस तरह से एक ही पेरेंट इन्वॉल्व है और कोई दूसरा पेरेंट इन्वॉल्व नहीं है, लेकिन उसमें भी टेंडेंसी है कि वो नए फंगस को ग्रो करवा सकता है। So this kind of reproduction in which only one parent is involved is known as asexual reproduction. अब हम लोगों ने नेक्स्ट डिस्कस करनी है Zygomycota की sexual reproduction, यानी कि Zygomycota के मेंबर्स सेक्सुअली कैसे रिप्रोड्यूस करते हैं। सो, इसमें स्टूडेंट्स अब आप लोगों को दो पेरेंट्स को जो है वो देखना पड़ेगा। यहाँ पे आप लोगों का ये फर्स्ट जो है ये एक पेरेंट है, ये जो ब्लू कलर में आपको नज़र आ रहा है, और ये ग्रीनिश कलर में आपका दूसरा पेरेंट शो किया गया। अब यहाँ पे ये जो पेरेंट्स हैं इनको प्रॉपरली आप लोग मेल और फीमेल के तौर पर रिगार्ड नहीं कर सकते, इसलिए आपने एक पेरेंट को प्लस कह दिया, +strain यानी पॉजिटिव स्ट्रेन, और दूसरी स्ट्रेन को दूसरे पेरेंट को आपने नेगेटिव से डिनोट कर दिया। ये सिंपल इनकी डिनोशंस हैं। अब स्टूडेंट्स यहाँ पे क्या होगा, ये जो एक पेरेंट आपको नज़र आ रहा है इसके हाइफी भी ग्रो करेंगे और दूसरे पेरेंट के भी हाइफी ग्रो करेंगे, और दोनों के हाइफी आपस में मेटिंग करेंगे और मेटिंग के थ्रू कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर बन जाएगा। ये आपको नज़र आ रहा है कि ये एक पेरेंट के पार्ट्स हैं और ये दूसरा पेरेंट है, और इन दोनों के दरमियान में मेटिंग के थ्रू आपका जो स्ट्रक्चर बनेगा उसे आप gametangia का नाम देंगे। I hope ये आपको क्लियर होगा। यहाँ पे आपके पास दोनों पेरेंट्स की मेटिंग से एक स्ट्रक्चर बन गया जिसे आपने gametangia का नाम दिया। अब gametangia बेसिकली क्या होगा स्टूडेंट्स, यहाँ पे ये फंगस आपको पता है multicellular है, बहुत सारे उसमें सेल्स हैं। इसी तरह से यहाँ ये भी आपके पास fungi है जिसके बहुत सारे सेल्स हैं। तो इस पेरेंट का सेल और उस पेरेंट का एक सेल आपस में फ्यूज़ कर जाएंगे और उनके फ्यूजन के थ्रू आपका बन जाएगा diploid zygote. यहाँ पे ये आपका डिप्लॉयड यानी कि टू एन zygote बन चुका है दोनों पेरेंट्स के सेल के कॉम्बिनेशन से।
अब यहाँ पे स्टूडेंट्स हम इसे डिप्लॉयड क्यों कह रहे हैं, आपको पता है डिप्लॉयड मीन जिसमें टू सेट ऑफ क्रोमोसोम्स पाए जाएँ, पेयर्ड सेट ऑफ क्रोमोसोम्स पाए जाएँ। सो ये आपके पास जाइगोट बन गया। अब जाइगोट आपके पास किसी भी चीज़ की डेवलपमेंट की सबसे पहली स्टेज हो जाती है, होती है। जब आपके पास जाइगोट फॉर्मेशन हो जाती है तो फिर उसके बाद आपका नॉर्मल डेवलपमेंटल प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है। सो यहाँ पे जाइगोट फॉर्मेशन हो गई है। अब ये जाइगोट आपका मज़ीद डेवलप करेगा और अल्टीमेटली कन्वर्ट हो जाएगा जाइगोस्पोर में। जाइगोस्पोर भी आपके पास डिप्लॉयड नेचर का है, यानी कि इसके अंदर भी आपके पास टू सेट ऑफ क्रोमोसोम्स हैं। अब ये जाइगोस्पोर बच्चों, ये जो आपको ब्लू कलर में नज़र आ रहा है, इसके अंदर मियोसिस होगी और आपके पास इसमें से एक जाइगोस्पोर में से फोर स्पोर्स बन जाएंगे। और यहाँ पे ही आपको ब्लू कलर में स्पोर नज़र आ रहा है। अब ये जब स्पोर्स बन जाएंगे और आपका फेवरेबल कंडीशंस होंगी, यानी कि इन स्पोर्स के लिए माहौल साजगार होगा, तो ये स्पोर्स आपके जर्मिनेट कर जाएंगे और उनमें से आपका एक न्यू फंगस निकल आएगा। यहाँ पे स्टूडेंट्स आप लोग देख रहे हैं कि जो स्पोर बना था जाइगोस्पोर, ये जाइगोस्पोर आपको यहाँ पे भी नज़र आ रहा है और ये स्पोर इसमें से फ़ौरन से जर्मिनेशन नहीं होगी, लेकिन जब आपका इन्वायरमेंटल कंडीशंस फेवरेबल होंगी, जब माहौल साजगार होगा उस फंजाई के लिए। माहौल साजगार होने का क्या मतलब है बाय द वे, कि आपके पास जब टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, सब चीज़ें इस फंगस की ग्रोथ के लिए ऑप्टिमल होंगी, उसके लिए उसको आ, किसी तरह से सपोर्ट कर सकेंगी, फंगस की ग्रोथ को सपोर्ट कर सकेंगी इन्वायरमेंटल कंडीशंस, तब ये स्पोर आपका जर्मिनेट करेगा। और इसकी जर्मिनेशन में से ये आप स्पोर यहाँ पे देख रहे हैं कि इसकी स्पोर में से ऊपर की तरफ आपका एक फंगस निकलना स्टार्ट हो गया, ठीक है। जिस तरह से यहाँ पे आपको ये इसका हाइफी और स्पोरेंजियम नज़र आ रहा था, तो इस स्पोर में से ऊपर की तरफ हाइफी और साथ में स्पोरेंजियम बन गया। अब यहाँ पे अभी आपको एक हाइफी नज़र आ रहा है, इसी तरह से फिर दूसरा हाइफी डेवलप करेगा, तीसरा हाइफी डेवलप करेगा और अल्टीमेटली ये स्पोर आपके पास एक पूरे अडल्ट फंगस को बर्थ दे देगा। और यहाँ से फिर स्पोरेंजियम में भी अल्टीमेटली sporangium बर्स्ट करेगा और वहाँ से भी आपके पास बहुत सारे स्पोर्स रिलीज़ होंगे और Asexual reproduction जो है वो प्रोसेस हो जाएगी। सो, इस तरह से हमारे Zygomycota एसेक्सुअली और सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करते हैं। Asexual reproduction में आपने देखा कि सिर्फ एक पेरेंट की इन्वॉल्वमेंट थी, दूसरा पेरेंट इन्वॉल्व नहीं था। Sexual reproduction में आपने देखा कि दोनों पेरेंट्स इन्वॉल्व थे, दोनों पेरेंट्स की मेटिंग के थ्रू gametangia बना जो कि अल्टीमेटली जाइगोट में एंड then zygospore में कन्वर्ट हुआ। फेवरेबल कंडीशंस के दौरान जाइगोस्पोर आपका जर्मिनेट कर गया और उसमें से आपके पास हाइफी निकल आए। So that's all about from uh, Zygomycota. Inshallah, in the next video we will discuss about Ascomycota. I hope you have enjoyed the video. Thank you so much. Allah Hafiz.